आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं गाइज आप मेरे इस वीडियो के टाइटल को देखकर समझ चुके होंगे कि आज मैं उन बिगिनर्स के लिए वीडियो बना रहा हूँ कि जिनके पास उत्सात होता है लेकिन वे अपना छोटा सा गार्डन बना नहीं सकते क्योंकि उनके घर्ब से पर्मिशन नहीं मिलती पैरेंट्स बोलते हैं कि ये पैरसो की बरबादी है इसमें क्या रखा है पढ़ाई करके कुछ बन जा तो ऐसा नहीं है इससे भी आप पैसे कमा सकते हैं तो आप इससे कैसे पैसे कमा सकते हैं ये वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ ऐसे ही मेरे वीडियो पाने के लिए मेरे चाइनल को सब्स्क्राइब करना मत भुलना और पास वाले घंटी बटन को बद दबाना बिल्कुल भी मत भुलना ताकि आपको मेरे चैनल की नोटिफिकेशन आ सके तो चलिए आज शुरू करते हैं कि कैसे हम अपने पोदे को बेच कर और दुसरे पोदे कैसे बना सके और उससे और कैसे पैसे कमा सके तो जो बीगनर से उनके पास थो थोड़े बहुत पेड़ होतो होने चाहिए वही में एक नाएक तो पोधा होगा ही तो उनसे मांगकर आप उनकी छोटी-छोटा कर लाकर आप लगा सकते और वही कट्पको बढ़ा कर नके आप और दूसरे और पोदे बना सकते हैं अगर आपको सक्लेड प्लांट का कटिंग्स मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है क्योंक मेरे पड़ोसी से मैंने पॉर्चुलकाज ज्याने चीनी गुलाप्स की छोटी-छोटी कटिंग्स लाकर लगाई थी तो यही यह वह पड़ा जिसकी मैंने जिस मेरे पड़ोसी से कटिंग्स लाकर लगाई थी मैंने दो लगाई थी और उससे मैंने वह बड़ा हो गया बड़ मैं इसकी और cuttings काट कर इन दो प्लास्टिक बैग में लगाई फिर यह प्लास्टिक बैग से मैं और ये छे बना दिये ये छे में इसी सिफ एक गमले एक बैग से बनाए है और आभी एक बाकी है तो इसका मैं वीडियो अगले उसका मैं अगले वीडियो में दाल रहा हूं कि क जैसे आप कटिंग कटिंग लगा सकें मेरे पास वाले नर्सरी में मेरे में प्लांट सेल करता हूँ फिर वह आगे उसके कस्टमर को सेल करता है और उसके आगे की मगजमारी वह करता है मैं सिर्फ उसे मेरे प्लांट दे आता हूँ और उसके पास से कम से कम दाम में पैसे लेता हूँ जैसे की छोटा होगा तो 10 रुपए और बड़ा होगा तो 15 या 20 या 25 इतने में ले लेता हूँ इस काम को अपना पार्ट टाइम जॉब समझना है आप अगर पढ़ाई या जॉब करते हो तो अपने गार्डन के लिए आपको सिर्फ एक या दो घंटे निकालने हैं ज्यादा देर तक काम करने की ज़रूरत नहीं है और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप जो प्लांट की कटिंग करते हैं उसको आप फेक ए हमत उसकी ब्रांचेस को आप फेकी हमत वही ब्रांचेस को आप दुसरे केरे बैग या फिर गम्ले में लगा कर उसको बढ़ा कीज़िए और उसी को फिर बेज दीज़ फिर उससे और पैसे लेकर फिर और बना दीजी तो ऐसे करते करते आपका पुरा गार्डन भर जाएगा तो पोदे की हाइट कम से कम इतनी तो होनी चाहिए नहीं तो फिर अगर छोटा होगा तो नरसरी वाला नहीं लेगा वो केर करते नहीं बैटेगा आपकी इस प्लांट्स को यह देखिए यह मेरे पांच उंगलियों से थोड़ा सा बड़ा है तो इतना तो होना चाहिए आपका पोदा तभी वो खरीदेगा यह मेरा कम से कम 25 या 30 रुपे में चला जाएगा उसके पास तो वो आगे 1500 तो जितना बेचे उसकी मर्जी आप सीब उसको यह देखे आईए आपको 25 रुपे सीफ कम लगे रहे होंगे लेकिन आप ज़्यादा बनाएगे ना कॉंटिटी ज़्यादा रखेंगे दस कॉंटिट रखेंगे आपको ड़ाइस रुपे मिलेंगे ना 25 रुपे में से आप दो या तीन पोदे ले सकेंगे उसके पास से और उससे आप पेचान करके ले लो क्योंकि आप और पोदे उसको दे देंगे फिर वो आपको आदी या आदी से कम दाम में भी दे सकता है मेरे भी मेरे पास का नरसरी वाला है जिसके पास से मैं पोदे ले आता हूं और उसे को में आपने आपको ये बतना चाहता हूं कि सब्लाइट के आप अगर प्लाइट है तो वह जल्दी ग्रोव करती हैं बागी इस द्वाकी जो प्लांट होते हैं उसके सबसे ये कटिंग जल्दी ग्रोव हो जाती है आप चाहें तो गुलाब की बटन रोज वाली वराइटी भी लगा सकते हैं यह देखिए मैंने इसमें चार लगा दिये हैं और इस से इसमें बट्स भी आ रहे हैं इधर इधर मैंने इसिफ इत्ति-ती कटिंग्स लगा थी लगाई थी मैर इस प्लांट से मैंने इधर चार कटिंग्स लगाई थी इत्ति-ती कटिंग्स लगाई थी तो मैं तो उससे और बढ़ गई और आप सिफ बटन रोज का एक कटिंग्स लगाईएगा क्योंकि इंग्लिश रोज याने जो ग्राफ्ट वाला रोज हता है उसकी कटिंग ना लगाये यह वहले जो होते हैं इंगली शुरूज यह उपर का इंगली शूरूज ना लगाये सिर्फ यह बटन रोज लगाए यह वाले जो होते हैं यह नहीं आते ये देखिए, ये मेरा Baby Sunrose का प्लांट है, ये भी एक सर्क्लियन प्लांट है, इसकी भी आप कटिंग लगा सकते हैं, ऐसे ही आप सर्क्लियन प्लांट की जल्दी कटिंग लगा सकते हैं, वे जल्दी आते हैं मैं और एक वीडियो बनाने वाला हूँ कि जिसमें आप प्लांट्स की कटिंग कैसे लगा सकते हैं सक्लियन प्लांट्स की ये खास बात है कि वे अपने पत्ते से भी ग्रोव कर सकते हैं ये अपने मेरे अगले वीडियो में आ रहा है कि वे पत्ते से भी कैसे ग्रोस रहा सकते हैं मैं उसकी अपडेट के साथ वो वीडियो पोस्ट करने वाला हूँ मैंने सिफ ये सर्कुलेंट प्लांट्स के उपर बताया आप दूसरे भी प्लांट्स के डिवाइड करके और प्लांट्स बना सकते हैं और वो बेच सकते हैं जैसे तुलसी, हिबिसकस, बटन रोज, इंगलिश रोज के कटिंग ना लगाएं जैसे मैंने आपको बताया इंगलिश रोज ग्रोथ नहीं करता है सिर्फ बटन रोजी ग्रोध करता है क्योंकि वह grafted नहीं होता और उसकी जो roots होती है वह गलती नहीं है root rotting नहीं होती उसमें तो मैंने यह बता आया कि आप पोदे से पोदे बना कर कैसे आप पैसे कमा सकते हैं अगर आपको मेरे इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना शेयर करना और कमेंट करना तो प्लीज मत भूलना आपकी प्लांट के बारे में कुछ भी दिक्कत है तो मैं उसको solve करने की कुरी कोशिश करूंगा आप मुझे आपकी दिक्कत कमेंट करना मत भूलना ओके बार